Hello welcome back friends, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Mission with Aakash में। दोस्तों आज हम बात करेंगे इस वीडियो में 16 जून 2020 से संबंधित मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स की। दोस्तों वीडियो के सारे प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण हैं, आप वीडियो को स्किप ना करिएगा, पूरा देखिएगा। आइए देखते हैं पहला प्रश्न। रेलवे सुरक्षा बल पुणे द्वारा शुरू की गई ट्रेनों में यात्रियों को स्क्रीन करने के लिए तैनात रोबोट का क्या नाम है? इसका राइट आंसर है कैप्टन अर्जुन। दोस्तों स्क्रीनिंग और सर्विलेंस को तेज करने के लिए रोबोट कैप्टन अर्जुन लॉन्च किया गया है। यह मोशन सेंसर एक पीटीजेड कैमरा और डोम कैमरा से लैस है। दोस्तों वीडियो के सारे प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण हैं, आप वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए अपने दोस्तों के साथ ताकि उनको भी इतनी अच्छी जानकारी मिल सके। आइए देखते हैं दूसरा प्रश्न। हाल ही में सुशांत सिंह राजपूत का निधन हो गया, वह किस क्षेत्र से संबंधित थे? दोस्तों ये तो सभी को पता होगा, आपको भी पता होगा, ये अभिनय से संबंधित थे। हाल ही में हुआ है जो कि अभिनेता सुशांत सिंह राजपूत 14 जून 2020 को अपने आवास में मृत पाए गए। सुशांत को Chhichhore, M S Dhoni the untold story और डिटेक्टिव ब्योमकेश बख्शी जैसी फिल्मों में उनके प्रदर्शन के लिए जाना जाता था। आइए देखते हैं तीसरा प्रश्न। जून 2020 में भारत सरकार पेशेवरों के लिए कोविड नाइन्टीन महामारी के प्रबंधन के विभिन्न पहलुओं पर कितने और पाठ्यक्रम आयोजित करेगी? दोस्तों इसमें चार पाठ्यक्रम और ऐड किए जाएंगे। भारत सरकार पेशेवरों के लिए कोविड नाइन्टीन महामारी के प्रबंधन के विभिन्न पहलुओं पर चार और पाठ्यक्रमों का आयोजन करेगी। यह पाठ्यक्रम भारतीय तकनीक और आर्थिक सहयोग मंच का हिस्सा है। देखते हैं अगला प्रश्न। अटॉर्नी जनरल के के वेणुगोपाल एक वर्ष का विस्तार पाने के लिए पूरी तरह तैयार हैं। उन्हें किस वर्ष में भारत का पंद्रहवां अटॉर्नी जनरल नियुक्त किया गया था? मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है ये, इसका राइट आंसर है 2017। श्री वेणुगोपाल का तीन वर्षों का कार्यकाल 30 जून 2020 को समाप्त हो रहा है। उन्हें भारत का पंद्रहवां अटॉर्नी जनरल नियुक्त किया गया था और नरेंद्र मोदी सरकार के 2019 में दूसरा कार्यकाल जीतने के बाद वे इस पद पर बने रहे। आइए देखते हैं पांचवा प्रश्न। हाल ही में किसने इम्तियाजुर रहमान को अपना सीईओ नियुक्त किया? इसका राइट आंसर है यूटीआई एसेट मैनेजमेंट कंपनी। दोस्तों यूटीआई एसेट मैनेजमेंट कंपनी ने इम्तियाजुर रहमान को अपना सीईओ नियुक्त किया है। 2018 में लियो पुरी का कार्यकाल समाप्त होने के बाद रहमान को अंतरिम सीईओ नियुक्त किया गया था। दोस्तों आपकी अगर कोई क्वेरी हो, कोई सजेशन हमें देना हो तो आप हमारे इंस्टाग्राम पर जाकर हमसे बात कर सकते हैं। आइए देखते हैं छठवां प्रश्न।
राज्य सरकार द्वारा बिहार खादी के ब्रांड एम्बेसडर के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? इसका राइट आंसर है पंकज त्रिपाठी। प्रख्यात अभिनेता पंकज त्रिपाठी को राज्य सरकार द्वारा बिहार खादी का ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया गया है। देश का सबसे बड़ा खादी मॉल पटना में स्थापित किया गया है। इसमें राज्य के दर्जनों खादी संस्थानों द्वारा तैयार माल बेचा जा रहा है। दोस्तों, अभी तक आपने अगर हमारा चैनल सब्सक्राइब ना किया हो तो कृपया हमारे वीडियो के नीचे रेड कलर का सब्सक्राइब लिखा हुआ होगा, उसको प्रेस कर दीजिए और बेल आइकन जरूर दबा दीजिएगा। आइए देखते हैं सातवां प्रश्न। हाल ही में किसने सूक्ष्म, लघु और मध्यम उद्यमों के लिए सुरक्षा वेतन नामक वेतन खाते की घोषणा की है? इसका राइट आंसर है एयरटेल पेमेंट्स बैंक। सुरक्षा वेतन खाते के माध्यम से एमएसएमई और अन्य संगठन कैशलेस भुगतान करने में सक्षम होंगे और अपने कर्मचारियों को वित्तीय सुरक्षा कवच भी प्रदान करेंगे। आइए दोस्तों देखते हैं आठवां प्रश्न। आर्सेलर मित्तल ग्रुप किस राज्य में 2000 करोड़ रुपए का निवेश करने की योजना बना रहा है? इसका राइट आंसर है ओडिशा। आर्सेलर मित्तल समूह विश्व का सबसे बड़ा इस्पात निर्माता है। आर्सेलर ग्रुप ओडिशा में 2000 करोड़ रुपए का निवेश करने की योजना बना रहा है। दोस्तों, हम आपके लिए वीडियो में मोस्ट इंपॉर्टेंट और सिलेक्टेड प्रश्न लेके आते हैं। ऐसे प्रश्न आपको एक वीडियो में कहीं नहीं मिलेंगे। आइए देखते हैं नवा प्रश्न। हाल ही में एचडीएफसी बैंक के कार्यकारी निदेशक के रूप में किसे पुनः नियुक्त किया गया है? इसका राइट आंसर है कैजाद भरूचा। आरबीआई ने एचडीएफसी बैंक के कार्यकारी निदेशक के रूप में कैजाद भरूचा की पुनः नियुक्ति को मंजूरी दे दी है। अपनी वर्तमान स्थिति में कैजाद भरूचा कारपोरेट बैंकिंग, व्यापारिक बैंकिंग, पूंजी बाजार और वस्तुओं के व्यापार आदि क्षेत्रों के लिए जिम्मेदार हैं। आइए देखते हैं दसवां प्रश्न। महाराष्ट्र ने अपने पर्यावरण मंत्रालय का नाम पर्यावरण और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय रखा है। विभाग किसके द्वारा नियंत्रित है? दोस्तों, ये विभाग आदित्य ठाकरे द्वारा नियंत्रित किया गया है। महाराष्ट्र ने अपने पर्यावरण मंत्रालय का नाम बदलकर पर्यावरण और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय कर दिया है। विभाग शिवसेना विधायक आदित्य ठाकरे द्वारा नियंत्रित है। नया नाम अंकित विभाग प्रकृति के पांच तत्वों पर काम करेगा। सो फ्रेंड्स, वीडियो यहीं तक थी। आपको वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करिएगा। और दोस्तों, आपकी कोई क्यूरी हो, आपको कोई सजेशन देना हो तो आप हमारे इंस्टाग्राम पर हमसे संपर्क कर सकते हैं और हमारा चैनल सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।